नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका खबरों के इस अड्डे पर। एक और बड़ी खबर लेकर हम सामने आए हैं। खबर है भारत और Pakistan को लेकर, जहां भारत के Rafale पर पहली बार Pakistan Army का बयान आया है। क्या है पूरा मामला, इसके लिए सीधे जुड़ते हैं हमारे जानकार से जो लगातार इस पर नजर बनाए हुए हैं। हाँ जी बताएं।
जी बिल्कुल आकाश, पहली बार Pakistan Army की तरफ से Rafale को लेकर बयान आया है। इससे पहले बयान Pakistan की तरफ से Rafale को लेकर आते रहे, लेकिन वो तमाम बयान छुटभैये नेताओं की तरफ से थे। लेकिन ये पहली बार Pakistan Army के जो स्पोक्स पर्सन हैं उन्होंने भारत के Rafale को लेकर एक बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि भारत के Rafale से उन्हें कोई खतरा नहीं है और वो हर तरह के एग्रेशन के लिए तैयार हैं। दरअसल Pakistan के जो डीजी हैं आईएसपीआर के, उनका नाम है Babar Iftikhar, वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में ही उनसे Rafale को लेकर पत्रकार ने सवाल किया था, जिसके जवाब में उन्होंने कई सारी बातें जो हैं सिलसिलेवार तरीके से कही हैं, वो मैं आपको एक एक कर कर बता देता हूं बेहद आसान भाषा में। आकाश, Babar Iftikhar से वहां पर प्रेस रिपोर्टर ने यह पूछा कि जिस तरीके से भारत ने Rafale खरीदे हैं उससे Pakistan को इससे कितनी चुनौती मिल सकती है। तो इसे लेकर उन्होंने कहा है कि जिस तरीके से Rafale की कवरेज फ्रांस से लेकर भारत लाने को लेकर भारत में की गई है, उससे देखकर लगता है कि भारत को कितनी इनसिक्योरिटी है कि भारत 5 Rafale ले ले या 500 Rafale ले ले, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, हम पूरी तरीके से सुरक्षित हैं और हम तैयार हैं हर उस अग्रेशन के लिए जो भारत हमारे खिलाफ दिखा। साथ ही वो ये भी कहते हैं आकाश कि हमें अपनी क्षमताओं पर पूरा भरोसा है और हमने इसे साबित भी किया है, इसलिए Rafale के आने का कोई बहुत बड़ा फर्क जो है वो नहीं पड़ेगा। हालांकि आकाश, सवाल यहां पर यह भी है कि Pakistan जो ये कहता है कि हमने इसे साबित भी किया है, वो किन मोर्चों पर किया है, ये एक सोचने वाली बात है, क्योंकि 1971 में भी बांग्लादेश वाले मैटर में भी वो हारा था, इसके अलावा कारगिल में भी वो हारा और उसके अलावा अभी जो बालाकोट स्ट्राइक हुई वहां पर भी उसे मुंह की खानी पड़ी। तो इस तरह के तमाम सवाल ये भी हैं कि आखिर कहां पर उसने साबित किया है। हालांकि दूसरी ओर जो दूसरा अगला बयान उनका आता है इसी मैटर को लेकर, वो थोड़ा सा उनकी चिंताओं को लेकर संदेह जरूर पैदा करता है, क्योंकि यहां पर अगले ही पल Babar Iftikhar कहते हैं कि जिस तरीके से भारत मिलिट्री स्पेंडिंग कर रहा है, यानी कि हथियारों पर अपने खर्चे को बढ़ा रहा है, उसे देखते हुए बैलेंस ऑफ पावर जो है वो इस क्षेत्र में बिगड़ रहा है, जिसके मुकाबले जो Pakistan की स्पेंडिंग है वो बेहद कम है और न सिर्फ कम है, ऊपर जाने के बजाय बल्कि नीचे ही जाती जा रही है लगातार। यानी कि सीधे शब्दों में कहें तो Pakistan के पास हथियार खरीदने के लिए पैसे नहीं हैं, जो पहले वो खर्च करता था अब उससे भी कम होती जा रहा है उसका बजट। जबकि दूसरी ओर भारत लगातार हथियारों पर अपने खर्चे बढ़ा रहा है, नई नई तकनीक के हथियार खरीद रहा है और इससे वो कहते हैं कि जो बैलेंस है पावर का वो इस रीजन में, यानी कि इंडिया और Pakistan का जो इलाका है या फिर इंडिया चाइना और Pakistan का जो रीजन है, यहां पर वो बिगड़ेगा। साथ ही वो इंटरनेशनल कम्युनिटी से भी ये कहते हैं कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी इस मामले में देखना चाहिए, लेकिन हम Rafale और जिस तरीके से भारत S four hundred missile system खरीद रहा है उसके मुकाबले हम तैयार हैं किसी भी जवाब को देने के लिए। तो ये आकाश अपडेट था Pakistan की तरफ से Rafale को लेकर। लगातार एक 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 बेची, बेचैनी जो है वो ज़रूर देखने को मिलती है बयानों में, लेकिन दूसरी तरफ अपने देश को ये कैसे कह दे कि हम बेचैन हैं, तो ये सारी बातें जो है Pakistan की आर्मी की तरफ से पहली बार Rafale के मामले में सामने आई है। जी आकाश।
आप अपनी बात कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल दी HFF अड्डा को अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।